manish kashyap case में सुप्रीम कोर्ट ने मांगा सरकार से जवाब। सोनू सूद ने ट्वीट कर बताया मनीष कश्यप को देशभक्त, तो ट्रोल्स के निशाने पर आ गए सोनू सूद, बोले भैया आपसे ये उम्मीद नहीं थी। बिहार के यूट्यूबर मनीष कश्यप की मुश्किलें खत्म होती नहीं दिख रही हैं, लेकिन सोशल मीडिया पर उनके पक्ष में लोग लगातार अपना समर्थन दे रहे हैं। लोगों का मानना है कि मनीष कश्यप पर NSA लगाना ज्यादा कठोर है। ऐसे में उन्हें फिलहाल सुप्रीम कोर्ट से भी झटका लगा है। कोर्ट ने बिहार सरकार और तमिलनाडु सरकार को नोटिस जारी कर जवाब मांगा है और 21 अप्रैल को फिर से सुनवाई की तारीख तय की है। ऐसे में बॉलीवुड अभिनेता सोनू सूद ने ट्वीट कर इस मामले को और हवा दे दी है। तो आइए जानते हैं इस रिपोर्ट में सोनू सूद ने क्या कहा है और लोगों का क्या है इस पर रिएक्शन। बिहार के यूट्यूबर मनीष कश्यप को बॉलीवुड के चर्चित अभिनेता सोनू सूद का साथ मिल गया है। सोनू सूद ने ट्वीट कर मनीष कश्यप को लेकर बड़ी बात कही है। उन्होंने कहा है कि मनीष ने हमेशा बिहार के लोगों के भले के लिए ही आवाज उठाई है। ट्विटर पर सोनू सूद ने लिखा, जितना भी मैं मनीष कश्यप को जानता हूं उसने हमेशा बिहार के लोगों के भले के लिए ही आवाज उठाई है। हो सकता है उससे कुछ गलती भी हुई हो, पर यह बात मैं यकीन से कह सकता हूँ कि वह देश हित के लिए ही लड़ा है। न्याय और कानून के ऊपर हमारे देश में कुछ भी नहीं, जो भी होगा सही ही होगा। बस फिर क्या था, सोशल मीडिया पर लोग सोनू सूद को ही ट्रोल करने लगे। हेतराम गोठवाल नाम के ट्विटर यूजर ने सोनू सूद पर कमेंट करते हुए लिखा है कि वो एक गालीबाज व्यक्ति है, आपकी हम बहुत इज्जत करते हैं सर, उसके चक्कर में मत पड़ो। अश्वनी यादव नाम के एक दूसरे ट्विटर यूजर ने लिखा है कि आपसे ये उम्मीद नहीं थी, अफसोस आपने इस बार निराश किया है भैया, आपको ये नहीं करना चाहिए था। यही नहीं, कुछ लोग मनीष कश्यप का समर्थन भी कर रहे हैं, इनकी भी फहरिस्त लंबी है। नीरज पाठक नाम के एक ट्विटर यूजर ने लिखा है कि मनीष कश्यप को आपका साथ चाहिए, उनको बदले की भावना से प्रेरित होकर फंसाया जा रहा है। दरअसल मनीष कश्यप ने सोशल मीडिया पर दावा किया था कि तमिलनाडु में रहने वाले बिहारियों के खिलाफ हमले हो रहे हैं, जिसमें 2 बिहारी मजदूरों को भी मौत हो गई है। सोशल मीडिया पर कई वीडियो पोस्ट किए गए थे। इसके बाद तमिलनाडु में रहने वाले बिहारी मजदूरों के बीच डर का माहौल बन गया था। इन वीडियो को सच मानकर बिहार के मुख्यमंत्री ने हस्तक्षेप किया और मुख्य सचिव एवं डीजीपी को मामले की जांच का आदेश दिया। मुख्यमंत्री के निर्देश के बाद 4 सदस्यीय टीम तमिलनाडु गई थी, जहां मामले की पड़ताल की गई। इस जांच के बाद मनीष कश्यप पर मामला दर्ज किया गया और अब मनीष पर NSA के तहत भी मामला दर्ज कर लिया गया है। तो ये थी मनीष कश्यप से जुड़ी हमारी रिपोर्ट। आपको कैसी लगी यह रिपोर्ट कमेंट बॉक्स में बताएं। साथ ही इस पूरे मामले पर आप क्या कहना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में लिखें। बाकी देश दुनिया खबरों के लिए बने रहिए Jansatta के साथ। धन्यवाद।